Hello friends, welcome to my YouTube channel Papiya vlogs. So friends, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ये Nature Pride कंपनी का Fruit Bleach है। तो आज इस शॉर्ट से वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि फेस पे आप Bleach किस तरीके से राइट टेक्निक के साथ अप्लाई करें सो that आपके स्किन में कोई बर्निंग सेंसेशन ना हो और आपका स्किन बिल्कुल प्रोटेक्टेड रहे, साथ ही साथ एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा ग्लो दे। तो फ्रेंड्स, आज इस Bleach का मैं रिव्यू प्लस एप्लीकेशन आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, इसलिए ये छोटा सा वीडियो पूरा देखिएगा। थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए बेल एंड ऑल ऑप्शन के साथ, ताकि आपको मेरी आने वाली Videos की रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, अभी जैसे वीडियो में देख सकते हैं, इस येलो कलर के बॉटल के अंदर Applicator है। तो फ्रेंड्स, Bleach जैसे मैंने पहले दिखाया था वो क्रीम फॉर्म में आता है और ये Applicator जो है वो पाउडर के फॉर्म में आता है। तो हम क्रीम जो कि Bleach है प्लस Applicator मिक्स करके अपने फेस पे अप्लाई करते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये है कि हम इसकी रेशो कितना लें। तो रेशो की बात अगर करें तो अगर आपका स्किन काफ़ी सेंसिटिव है तो Bleach क्रीम एंड Applicator का रेशो हमेशा 3:1 होना चाहिए, जहां Bleach 3 होगा और Applicator का रेशो 1 होगा। तो अब हम Bleach क्रीम एंड Applicator को एक बोल में इस तरीके से ब्रश के हेल्प से मिक्स कर देंगे। ध्यान रखें, बेस्ट रिजल्ट्स के लिए इस Bleach मिक्स में थोड़ा सा भी वाटर ना मिक्स करें। अब हमारा Bleach मिक्सचर जो है बिल्कुल रेडी है एप्लीकेशन के लिए। अब हम मोस्ट इम्पॉर्टेंटली बात करते हैं कि इस Bleach मिक्स को हम फेस में राइट टेक्निक से किस तरीके से अप्लाई करें। फ्रेंड्स, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, आप प्लीज़ देखिएगा कि मैं किस तरीके से अप्लाई कर रही हूँ और आपको राइट टेक्निक बता रही हूँ, क्योंकि काफ़ी फ्रेंड्स को ये कंप्लेन होती है कि फेस पे Bleach अप्लाई करने के बाद इधर उनके फेस पे रेड स्पॉट्स या ब्लैक स्पॉट्स के निशान छूट जाते हैं। आफ्टर Bleaching अगर ऐसे स्पॉट्स रह गए हैं तो वो आपके स्किन के लिए, आपके फेस के लिए डेंजरस है, क्योंकि वो एक्चुअली बर्न मार्क्स है जो कि इनक्यूरेबल है, इरिपेयरेबल है और इस तरीके का फेस में पैचेस बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि Bleach को आप अपने फेस पे राइट वे में अप्लाई करें। तो फर्स्ट स्टेप ये है कि फेस थोड़ा सा मॉइस्ट होना चाहिए, वेट नहीं होना चाहिए, ताकि आपका Bleach फेस पे अच्छे से इवनली स्प्रेड हो जाए। सेकेंड टिप ये है कि Bleach अप्लाई करते वक्त आप ब्रश यूज़ करें और अपवर्ड डायरेक्शन में, फेस के अपवर्ड डायरेक्शन में ही इस तरीके से अप्लाई करें जैसे आपने वीडियो में देखा है, क्योंकि अपवर्ड डायरेक्शन से आपके स्किन में जब Bleach ड्राई होगा तो आपके स्किन सैगिंग का प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं रहेगा और एक बहुत ही अच्छा इवन एक ग्लोइंग लुक देगा। तो इस तरीके से 3 थिंग्स आपको ध्यान रखना है। पहला, बिल्कुल भी Bleach मिक्सचर में वाटर मिक्स ना करें। सेकेंडली, स्पैचुला या ब्रश की हेल्प से ही आप Bleach को अप्लाई करें अपवर्ड डायरेक्शन में और फेस को थोड़ा मॉइस्ट रखें। और अगर आपके अनवांटेड एरिया में Bleach लग जाता है लाइक आईब्रोज, लिप्स, तो इसे स्पैचुला की मदद से सॉफ्टली हटा दीजिए और आईज और लिप्स जैसे सेंसिटिव एरिया में Bleach ना लगाए, उसे छोड़ दीजिए जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और नेक एरिया में पूरा नेक नहीं लगाना है, हाफ नेक लगा के छोड़ दीजिए, क्योंकि नेक पोर्शन भी काफ़ी सेंसिटिव होता है, रिएक्शन हो सकता है। तो I hope आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा, थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली से। और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल papiya vlogs में न्यू हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अभी के अभी प्रेस कर दीजिए प्लीज़, बेल एंड ऑल के साथ, ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलती रहे। So thank you for watching. अब मिलते हैं next video with another important tips. Thank you friends, stay tuned.